दोस्तों, मैं नवीन कुमार सिंह और आपका स्वागत करता हूं Technical Skills Classes में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जब हम PFMS में अपने बैंक डिटेल या बैंक बैलेंस को चेक करते हैं और वहां not record found आता है तो उसका क्या सॉल्यूशन होना चाहिए। आज इस वीडियो में मैं उसका सॉल्यूशन बताऊंगा कि जब कोई व्यक्ति अपने बैंक अकाउंट नंबर से अपने डिटेल्स को चेक करता है, कौन से डिटेल्स, जो डीबीटी के अंतर्गत जो भी बेनिफिट उसके अकाउंट में, जो भी अमाउंट उसके अकाउंट में ट्रांसफर होता है, उससे संबंधित अगर वो डिटेल PFMS में चेक करता है, उस समय अगर No Record Found show करता है तो उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो चलिए दोस्तों, चर्चा शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप जो भी मेरे नए व्यूअर हैं वो मेरे चैनल को subscribe कर दे। Subscribe करने के लिए इस वीडियो के नीचे एक रेड कलर का subscribe का बटन है, इस subscribe के बटन को क्लिक कर देंगे जिससे कि मेरा चैनल subscribe हो जाएगा। और उसके बगल में एक बेल आइकन है, इसे, इसे भी आप क्लिक कर देंगे, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो भी मेरा लेटेस्ट वीडियो हो सबसे पहले आप तक पहुंचे, इसलिए बेल आइकन को क्लिक करना, दबाना मत भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए चर्चा को हम लोग शुरू करते हैं। मैंने यहाँ टाइप किया गूगल सर्च में PFMS और हमने एंटर करा। एंटर किया, यहाँ पे आपका वेबसाइट आ गया P F M S dot N I C dot in, जो हम लास्ट वीडियो में भी बात किया था। यहाँ पे नो your payment है, यहाँ से क्लिक करके आप डायरेक्ट आपका जो, जो पेमेंट बाय अकाउंट नंबर से वो स्क्रीन, वो विंडो ओपन हो जाता है। लेकिन मान लीजिए कि सपोज आप मोबाइल पर चेक कर रहे हैं और मोबाइल व्यू में अगर डायरेक्ट ये लिंक नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे, यहाँ से कॉपी कर ले और यहाँ पे आप पेस्ट करें न्यू विंडो में P F M S dot N I C dot in browser पे ओपन कर सकते हैं और ये आपका PFMS का होम पेज ओपन हो जाएगा, यानी वेबसाइट का होम पेज ओपन हो जाएगा। और अब आप क्या करेंगे, यहाँ से देखिए ऑप्शन है नो your payments, यहाँ पे जाएंगे और क्या करेंगे हम यहाँ पे डिटेल सर्च करके और हम अपना डिटेल को चेक कर सकते हैं। दोस्तों, अब बैंक नेम के जगह हम बैंक नेम लिखेंगे, उसके दो तीन लेटर लिखेंगे, जैसे स्टेट बैंक है, S T A T E State Bank, जैसे ही हम लिखेंगे तो ड्रॉप डाउन में ऑटोमेटिक फिलअप आ जाएगा, वहां से हम सेलेक्ट कर लेंगे State Bank of India. Enter account number में हम अकाउंट नंबर एंटर करेंगे, फिर एंटर कंफर्म अकाउंट नंबर में हम कंफर्म अकाउंट नंबर एंटर किए। उसके बाद हम कैप्चा कोड जो आपको दिख रहा है वो कैप्चा कोड एंटर करेंगे। अगर कैप्चा कोड आपको नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से रिफ्रेश कर सकते हैं, तो दूसरा कैप्चा कोड आपको दिखेगा। यहाँ कैप्चा कोड है नाइन बी एफ ए और थ्री सेवन और हम यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देंगे, यानी कि सर्च में क्लिक हुआ, यानी कि यहाँ डिटेल हमारा शो हो गया, यानी कि जो अकाउंट नंबर को स्टेट बैंक का हमने सर्च किया यहाँ पे शो हो गया। मान लीजिए दूसरा अकाउंट नंबर चेक करते हैं, दूसरा अकाउंट नंबर हम स्टेट बैंक का ही है, वो चेक करते हैं कि हमारा रिकॉर्ड आता है कि नहीं। फिर यहाँ पे word verification captcha code five nine zero five और हमने सर्च करा। यहाँ कैप्चा कोड हमने गलत डाला, देखिए word does not match please try again, यानी कि कैप्चा कोड हमने गलत डाल दिया। फिर से हम एंटर करते हैं अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर हम लोग फिर से एंटर किए और यहाँ पे हमने captcha code five eight F three zero four हमने एंटर किया। एंटर करने के बाद यहाँ जैसे ही सर्च किया यहाँ पे आया कि नो रिकॉर्ड फाउंड, यानी कि अब जब मैं सर्च करके यहाँ देख रहा हूँ तो यहाँ पे आ रहा है कि नो रिकॉर्ड फाउंड, यानी कि अगर इस ऐसा होता है आप लोगों के साथ कि आप अपना अकाउंट नंबर से चेक करते हैं अपने बैंक डिटेल्स को, बैंक बैलेंस को, और आपको यहाँ आता है नो रिकॉर्ड फाउंड, तो दोस्तों अब इसको करना क्या है। तो दोस्तों ऐसा होता इसलिए है कि मान लीजिए कि आपका जो डीबीटी के थ्रू जो पैसा आपके अकाउंट में आता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, जो PFMS बनाई है वहां पे अकाउंट नंबर को अपडेट करती है। तो इस केस में क्या है कि आपका अकाउंट नंबर अभी तक PFMS में अपडेट नहीं किया गया है, यानी जो PFMS जो है, जो पब्लिक फिनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम है, ये सरकार के द्वारा अपडेट की जाती है आपके बैंक अकाउंट को। तो अभी तक इसके सर्वर पे, यानी कि PFMS के सर्वर पे आपका बैंक अकाउंट अपडेट नहीं है, इसलिए यहाँ पे आपका नो रिकॉर्ड्स फाउंड दिखा रहा है। अब नो रिकॉर्ड्स फाउंड का मतलब ऐसा नहीं है कि आपको पैसा नहीं गया है, आपके अकाउंट में पैसा चला गया है। दोस्तों अब हम घर बैठे अपने अकाउंट डिटेल्स को, अपने जो बैंक बैलेंस को जिस तरह से हम PFMS में चेक करते हैं उसको घर बैठे अब हम कैसे चेक करेंगे, क्योंकि अब तो वहाँ रिकॉर्ड मेरा नॉट फाउंड आ रहा है, और लेकिन नॉट फाउंड का ये मतलब नहीं है कि आपका पैसा आपके अकाउंट में नहीं गया है। तो आप उसको चेक करने के लिए अगर आपने अपने बैंक अकाउंट में अपने मोबाइल नंबर को रजिस्टर करा रखा है तो बस आपको क्या करना है, आप अपने नंबर से एक नंबर को डायल करना है, यानी कि मिस कॉल देना है, और उसके बाद आपको उस आपके बैंक से रिलेटेड जो भी मिनी स्टेटमेंट होगा आपके मोबाइल पे मैसेज के रूप में आ जाएगा और वहाँ से अपने डिटेल को, बैंक डिटेल्स को, बैंक बैलेंस को चेक कर सकते हैं। तो मिस कॉल के थ्रू चेक करने के लिए यहाँ आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि स्टेट बैंक का अगर आपको मिनी स्टेटमेंट चाहिए, यानी कि डिटेल चेक करना है, जिस तरह PFMS में आप चेक करते हैं मिनी स्टेटमेंट में, एक होता है एसएमएस के थ्रू भी, लेकिन यहाँ मिस कॉल के थ्रू मैं बता रहा हूँ, वहाँ पे आपको मैसेज के रूप में आ जाएगा स्टेटमेंट की तरह, उससे आपको पता चल जाएगा कि कहाँ से पैसा आया है, डीबीटी से आया है या कि कहीं और से आया है। तो आप स्टेट बैंक के लिए zero nine double two three eight double six double six six पे आप अपने मोबाइल नंबर से इसे डायल करेंगे, यानी कि मिस कॉल देंगे। थोड़ी देर के बाद ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा, उसके बाद आपको एक मैसेज आ जाएगा। तो दोस्तों इलाहाबाद, जिसका अगर अकाउंट इलाहाबाद बैंक में है वो अपने मिनी स्टेटमेंट के लिए zero nine double two four one five zero one five zero पे कॉल करेगा, यानी कि मिस कॉल देगा, यानी कि अपने मोबाइल नंबर से डायल करेगा। डायल करने के बाद ये फ़ोन थोड़ी देर के बाद डिस्कनेक्ट हो जाएगी, उसके बाद आपको message as a mini statement receive हो जाएगा। और पीएनबी में जिनका अकाउंट है, पीएनबी बैंक में उन अगर वो चाहते हैं मिनी स्टेटमेंट यानी बैंक डिटेल्स, मिनी स्टेटमेंट में फ़ायदा क्या है कि आपको ये पता चल जाएगा कि यह पैसा कहाँ से आया हुआ है, जिस तरह आप PFMS में चेक करते हैं। तो पीएनबी के लिए आपको डायल करना होगा one eight double zero one eight zero triple two three. तो दोस्तों आप इस तरह से मिस कॉल के थ्रू अपने बैंक डिटेल्स को चेक कर सकते हैं अगर PFMS में नॉट फाउंड शो हो रहा है तब। तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठाए। और दोस्तों जो भी मेरे नए व्यूअर होंगे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।